हेलो फ्रेंड्स होम फूट्स बाय चंचल में आपका स्वागत हैं आज हम बनाएंगे चने की सब्जी वह भी बहुत ही आसान तरीके से तो यहां मैंने सबसे पहले यहां पे काले चने ले लिए जिसे मैंने 6-7 गंटे के लिए भीगा के और नमक डाल के उबाल लिया है और य इसमें हमने एक बड़ी जमस तेल डालिया है हमारा तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे राई और जीरा अभी से अच्छे से तड़कने देंगे हमारे रायोज जीरा भून चुका है अब हम इसमें डालेंगे अपनी प्याज जो हमने शीज के रखी देंगे प्याज को अच्छे से बून लेंगे अच्छे से बून लेंगे हमारी प्याज भून चुकी है अब हम इसमें डालेंगे अपना जो हमने पिसा हुआ टमाटर किया था उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें डालेंगे नमक अपनी स्वाद के अनुसाद जो हम इसे भी मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें डालेंगे अपने कुछ मसाले फोड़ी सी हल्दी लाल मिर्च पाउडर लाल मिर्च पाउडर आपको अपने टेस्ट के अगोडिंग ले सकते हैं आपको कित्ता तीखा खाना पसंदे और धनिया पाउडर गरम मसाला पोड़ी आपको यह हम डालेंगे थोड़ा सा पीसा बॉपाङ कहल बने पाउडर तको उसे अच्छ मिकस कर लेंगे यह थोड़ा सा पाने डालेंगे जिससे मसाला अच्छ​ से मिक्स हो जाएं अब हम इन मसालों को ढपके अच्छे से तेल छोड़ने तक पका लेंगे हमारे मसालों ने तेल छोड़ना चालू कर दिया है अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम इसमें डालेंगे अपने चने इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप चाहे तो इसे ऐसे भी अच्छे से पकाके खा सकते हैं, थोड़ा 10 मिनट तक इसे पकने दीजिए, ऐसी सूखी भी अच्छी लगती है, लेकिन मैं यहां इसमें थोड़ा पानी एड़ करूँगी, आप पानी अपने इसाब से एड़ कर सकते हैं, आपको कितना गाड़ा या पतला सबजी खानी पसंद है, अब इसे ढखके हम 10 मिनट तर पका लेंगे, हमारी सबजी बनके तैयार है, अब हम इसमें डालेंगे, बारी कटा हुआ धनिया, और इसे मिक्स कर लेंगे, हमारी चने की सबजी खाने के लिए तैयार है, आप देख सकते हैं, कितनी टेस्टी दिख रही है, इसे आप चावल के साथ, रोटी के साथ खाईए, बहुत ही टेस्टी लगती है, एक बार जरू ट्राइ कीजिएगा, और मेरी वीडियो पूरी देखने के लिए थैंक यू, और मेरे चैनल होमफूट्स बार चंचल को लाइक, सब्सक्राइब, और जादा से जादा शेयर कीजिएगा, और बेल के बटन को दबाना ना भूलेगा, थैंक यू,